नोशकार विवर्स, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल में आज की वारता केंद्रित है मंत्रों के द्वारा कैसे इलाज विविन बिमारियों का संबब है मैं बता दूँ विवर्स, किसी भी बिमारी से ग्रसित होने पर अक्सर लोग डॉक्टर के पास जाते हैं और उनकी सरला के अनुसार धवाईयां आधी लेते हैं परंदु कई बार इलाज के बावजूद भी रोग दूर नहीं होते हैं बिमारी की मूल वजह दूर किये बिना केवल बहरी इलाज कराने से ही ऐसे प्रयास बेकार हो जाते हैं अनाधी काल से मंत्रों के द्वारा विवन बिमारी को ठीक करने की परंपरा चली आ रही है जिसने मंत्रों की शक्ती को समर्थे को जान लिया उसकी दुनिया ही बदल गई ऐसी परिस्ति में जब आपकी बिमारिया ठीक नहीं हो रही है कुछ ऐसे मंत्र भी होते हैं जो बेहत कारगर सिध होते हैं और आपको काफी राहत विवन प्रकार की बिमारियों से दे सकते हैं अगर आध्यात्मिक नजरिये से देखें तो हर तरह के रोगों के मूल कारण ऐसा कहा जाता है कि इनसान के पूर्व जनम या इस जनम के पाप ही होते हैं इसलिए आयरुवेत में बताया गया है कि देखताओं का ध्यान स्मरण करते हुए दवाईयों का सेवन से ही शारिक और मानसिक रोग दूर होते हैं आयरुवेत की मानेता है कि जब हवन देखताओं का पूजन ये भी रोगों की दवाईयां है ऐसे में रोगों के नाश के लिए पूजा और देवताओं के मंत्र की उपयोगता स्पस्ट होती है जो जटिल रोग से पेड़ी हो उन्हें हनुमान जी की आराधना करनी चीए वैसे तो विवर्स श्रदालू पूरी हनुमान चालीसा का पार्ट किया करते हैं पुरंतु ऐसा माना जाता है कि रोग नाश के लिए हनुमान चालीसा की निमने चौपईयां और दोही जो मैं वर्णिन कर रहा हूं को मंत्र की तरह जपने का विधान है इसको करने से कई प्रकार के रोग व्यादी बिमारियां आपके पास नहीं आएगी और आप अपने शरीर में बहुत ज़्यादा फिटनेस फिल करेंगे। पहला चौपईया है बुद्धिहीन तनु जानिके सुमरो पवन कुमार बल बुद्धि विध्या देहु मोही हरहु कलेश विकार। दूसरा चौपईया है नासे रोग हरे सब पीरा जपत निरंतर हनुमत बीरा। कहते हैं कि इन दोनों मंत्रों को यदि कोई व्यक्ति काफी समय जाप कर लेता है तो इन दोहों के जब से हर तरह के रोग शारिक दुरबलता मानसिक कलेश दूर हो जाते हैं। खास बात तो यह कि हनुमान जी के उपासक को सदाचारी होना चाहिए। सदाचार से वे प्रसंद होते हैं और मनोकामनाओं को पूरा करते हैं। इन मंत्रों का जब अनुस्ठान के साथ करने के भी तरीके हैं पर वे थोड़े जटिल हैं। इनके जब का आसान तरीका भी है किसी भी वेक्टी को दिन या रात में जब कभी भी मौका मिले। हनुमान जी को याद करते हुए इन मंत्रों का मानसिक जब मन ही मन करना चाहिए। चलते फिटते यात्रा करते हुए कोई शारिक काम करते हुए भी इसे जपा जा सकता है। ये क्रम रोग दूर करने तक उच्छा के साथ जारी रखना चीए, ये बहुत प्रभावशाली मंत्र है, दोवा है, इससा आपको बहुत लाब, फिटनेस मिलेगी, जो आपने कभी आशा ही नहीं किया होगा Viewers, जिस वैक्ति ने मंत्र की महिमा जान ली, मानो उसका संसार ही बदल गया, मंत्रों में बहुत शक्ती चुपी होती है, मंत्रों में स्वैम, भगवान, देवता चुपे रहते हैं, जब तक आप जाप नहीं करोगे, उसका पावर रिफ्लेक्ट नहीं होगा मंत्रे जाप में इतनी शक्ती होते हैं कि कई रोगों को ठीक कर सकता है, यहां तक कि इसको आध्यात्म का दवा खाना भी कहा जाता है मैं एक और मंत्र आपको बता रहा हूँ, जिसका जाप करने से बहुत लाब, शरीर में बहुत फिटनेस और बहुत अच्छा फीलिंग आप करेंगे और आपको ऐसा लगेगा कई बिमारियां जो आपकी चल रही है, उसका परसंटेज बहुत कम हो गया है वीवर्स वो मंत्र है, ओम रुद्राय नमहा, फिर से बता दूँ, ओम रुद्राय नमहा इस मंत्र को सित करने के लिए 6 महिने तक प्रते दिन एक माला जाप करें इस मंत्र के प्रभाब से वीवर्स, कठिन से कठिन रोग, असादे रोग पर विजय पाई जाती है गंबीर रोग की सिती में पानी में देखकर मंत्र जाप करें और वो पानी रोगी को पीने के लिए दे दे स्वैम बिमार हो तो भी ऐसा करें, बहुत लाब, बहुत लाब चमत्कार का अनुभब आपको होगा वीवर्स, मंत्रों की महिमा अप्रमपार है इनको अब जरूर प्रोग करिएगा ताकि सांसारिक जगत की यात्रा आपके आराम से निकले और दुख का सामना नहीं करना पड़े इसी प्रकार वीवर्स, गायत्री मंत्र का भी बहुत महिमा आश्रिवाद है बिमारियों से छुटकारा दिलाने में सनातन धरम के शास्त्रों में गायत्री मंत्र को बीच मंत्र माना गया है माना जाता है कि गायत्री मंत्र के सयोक से ही महामिर्तुन्जे मंत्र संजीवनी मंत्र के रूप में परिवर्तित हो जाता है गायत्री मंत्र ओम भूर वस्वाह तत्सवितूर वरेन्यम भर्गोर दिवस से दीमही देयो योनह प्रचोध्यात है ये मंत्र विवर्ज अर्तियधिक प्रभाबशाली और चमतकारिक माना गया है इस मंत्र से कई रोगों का उपचार भी किया जाता है गायत्री मंत्र का अनुस्ठान एक ऐसा उपाय है जिसे मनुश्य के अंदर दीवे शक्तियां पैदा होती है जो मनुश्य में व्यप्त रोगों का नाश करती है जो व्यक्ति स्वयम अनुस्ठान में सक्षम ना हो तो वो किसी भी विद्वान से ही कारे करवा कर लाब प्राप्त कर सकता है विवर्ज एक निस्चित संक्या में गायत्री मंत्र का जाब करने से रोगों को दूर किया जा सकता है रोग जैसे पीलिया कोई बच्चा इदी पीलिया से ग्रस्ट है पीलिया से ग्रस्ट बच्चों को रोग्त मुक्त करने गायत्री कवच से जल अभिमंत्रित करें और उससे बच्चे की आखों को धोएं ऐसा पांच या साथ अत्वक ग्यारा दिनों तो करें इसके साथ ही गायत्री मंत्र से मंत्रित जल रोगी को पिलाते रहें मा गायत्री किरपा से बच्चा जल ठीक हो जाएगा और बहुत लाब मिलेगा उल्टी और दस्त के समय तीन शाम तक गायत्री मंत्र से अभी मंत्रित जल एक एक चमच पिलाएं बच्चे को उससे उल्टी दस्त में आराम मिलेगा बच्चा स्वस्त हो जाएगा साधरन बुकार यदि साधरन बुकार है तो जल को 108 बार गैतरी मंतर से अभी मंतरित कर दें दोदो चम्मच हर तीन घंटे के अंतराल में रोगी को दें ये तेज बुकार है तो इसी जल की पट्टी मरीज के सिर पर रखें बहुत लाब मिलेगा सिर में तेज दर्द होने पर 108 बार गाहितरी मंत्र का जाब करें रोगी को पानी पनाए इस क्रिया से दर्द जल ठीक हो जाएगा अनुस्ठान काल में बच्चे के माता-पिता पूरुन ब्रह्मचारे का पालन करें और शेयन आजी भूमी पर करें अनुस्ठान के समय उन्हें मन में गाहितरी मंत्र का जाब करना चीए याद रखें आप जितना पवित्र और ब्रह्मचारे का पालन करेंगे आपका सामर्थ है आपको आशिरवाद गाहितरी मंत्र का बहुत ज्यादा मिलेगा और जितनी पवित्र रखेंगे मंत्र उतना तेज काम करेंगा व्यूर्ज इंदू शास्त्र में गाहितरी मंत्र के सास्त्रकार मंत्र भी कहा गया है गाहितरी मंत्र के स्योक से ही महामर्तुन्जे मंत्र ओम नमश्युवाई संजीवनी मंत्रे में परिवर्थित हो जाता है ब्रह्म शक्ति की प्राप्ति इसी महा मंत्रे की साधना से होती है लेकिन इस कनस्टान कर समय बहुत सापधानी भी भरतनी चाहिए धन्यवाद व्यूवर्स मैं आशा करता हूँ इन मंत्रों से आपको काफी लाप मिलेगा और आप कई बिमारियों से निजात पाएंगे धन्यवाद एक और वारता के साथ फिर से मुलाखात होगी बाहर गायत्री कोई मंत्र नहीं है जिसे पढ़ने से मुक्ति मिलती हो वरन एक समरपढ़ात्मक छंद है तीन बार विजलित होने के पश्चाद रिशिव विश्वा मित्र ने अपने को इश्ट के प्रतिसमरपित करते हुए कहा ओम भूर भुवः स्वाह तत्सवितुर वरेन्यम भरगो देवस्यधी महिधियो योनः प्रचोदयात अर्धात भूह भुवः और स्वाह तीनों लोकों में तत्व रूप से व्याप्द देव आप ही वरेन्य हैं हमें ऐसी बुद्धी दे ऐसी प्रेरणा करें कि हम लक्षे को प्राप्त कर लें ये मात्र एक प्रार्थना है साधक अपनी बुद्धी से यधार्त निर्णे नहीं ले पाता कि मैं कम सही हूँ और कम खलत अम् पूर्बुवस्वाः तट्सविदूर्वरेन्यम बर्गोदे वज्यादी मही जियो योना प्रचोदयाद अम् पूर्बुवस्वाः तट्सविदूर्वरेन्यम बर्गोदे वज्यादी मही जियो योना प्रचोदयाद अम् पूर्बुवस्वाः तट्सविदूर्वरेन्यम बर्गोदे वज्यादी मही जियो योना प्रचोदयाद अम् पूर्बुवस्वाः तट्सविदूर्वरेन्यम बर्गोदे वज्यादी मही जियो योना प्रचोदयाद अम् पूर्बुवस्वाः तट्सविदूर्वरेन्यम बर्गोदे वज्यादी मही जियो योना प्रचोदयाद अम् पूर्बुवस्वाः तट्सविदूर्वरेन्यम बर्गोदे वज्यादी मही जियो योना प्रचोदयाद अम् पूर्बुवस्वाः तट्सविदूर्वरेन्यम बर्गोदे वज्यादी मही जियो योना प्रचोदयाद अम् पूर्बुवस्वाः तट्सविदूर्वरेन्यम बर्गोदे वज्यादी मही जियो योना प्रचोदयाद अम् पूर्बुवस्वाः तट्सविदूर्वरेन्यम बर्गोदे वज्यादी मही जियो योना प्रचोदयाद अम् पूर्बुवस्वाः तट्सविदूर्वरेन्यम बर्गोदे वज्यादी मही जियो योना प्रचोदयाद अम् पूर्बुवस्वाः तट्सविदूर्वरेन्यम बर्गोदे वज्यादी मही जियो योना प्रचोदयाद अम् कम भर्बुवस्वाः स हुआ को जियो कर दो झाल झाल